नमस्कार, स्वागत है आपका Capital TV में। होली से पहले आप सभी को एक खुशखबरी मिलने जा रही है और वो खुशखबरी है कि अब भारत की ताकत में इजाफा होने वाला है और दुश्मन का कलेजा कांपने वाला है, क्योंकि राफेल की अगली खेप भारत पहुंचने वाली है, जिसके लिए हमारा अंबाला बेस एकदम तैयार है। इस रिपोर्ट में देखिए। भारत सरकार का चीन और पाकिस्तान जैसे पड़ोसी देशों के साथ सीमा पर तनाव अब भी जारी है। इसी बीच सरकार ने देश की सेनाओं को और ताकतवर बनाने के लिए राफेल लड़ाकू विमानों की खेप मंगवाई है, जिसके चलते जल्द ही देश की ताकत में और अधिक इजाफा होने वाला है। आगामी 4 दिनों में 3 और लड़ाकू विमान राफेल अंबाला में लैंड करेंगे। इसके बाद अप्रैल के मध्य तक 9 और राफेल लड़ाकू विमान फ्रांस से भारत पहुंचेंगे। फ्रांसीसी और भारतीय राजनयिकों की ओर से दी गई जानकारी के मुताबिक IAF की एक टीम 3 राफेल को अंबाला तक पहुंचाने की तारीख को अंतिम रूप देने के लिए पहले ही बोर्डिएक्स के मेरिग्नेक एयरबेस पहुंच चुकी है। भारत ने फ्रांस को गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट डील के तहत 36 लड़ाकू विमानों का सितंबर 2016 में ऑर्डर दिया था। इसकी कुल कीमत 59,000 करोड़ रुपए थी। राफेल के पहले बेड़े को जब वायुसेना में शामिल किया गया था, तब रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने इसे गेम चेंजर करार दिया था। उनका दावा था कि राफेल के साथ वायुसेना ने तकनीकी स्तर पर बढ़त हासिल कर ली है। राफेल नवीनतम हथियारों और सुपीरियर सेंसर से लैस लड़ाकू विमान है। आपको बता दें कि राफेल 2 इंजन वाला लड़ाकू विमान है, जो इंडियन एयरफोर्स की पहली पसंद है। इसे हर तरह के मिशन में भेजा जा सकता है। राफेल अत्याधुनिक हथियारों से लैस है। ये प्लेन के साथ मेटियर मिसाइल भी है। विमान में फ्यूल क्षमता 17,000 किलोग्राम है। राफेल की अधिकतम स्पीड 2130 किलोमीटर प्रति घंटा है। इसकी सबसे खास बात यह है कि राफेल 75% हमेशा ऑपरेशन के लिए तैयार है, जैसे परमाणु हथियार ले जाने में सक्षम है। राफेल फाइटर जेट में भारतीय वायुसेना के हिसाब से फेरबदल किए गए हैं, यानी इंडियन एयरफोर्स के हिसाब से ये बिल्कुल सटीक है। इंडियन एयरफोर्स को साल 2022 तक 36 राफेल मिल जाएंगे। 18 Rafale Hasimara बेस पर तैनात होंगे, जिससे चीन पर नजर होगी, और 18 राफेल हरियाणा के अंबाला में तैनात होंगे, जिससे पाकिस्तान पर नजर होगी। राफेल विमान के दूसरे स्क्वाड्रन को इस साल अप्रैल के मध्य में हाशिमारा में अगले मुख्य संचालन अड्डे पर मुस्तैद किया जाएगा।
राफेल के आने से भारत की ताकत में कई गुना इजाफा हुआ है, पर अब राफेल की अगली खेप भी भारत पहुंचने वाली है, जिसके बाद दुश्मनों को धूल चटाने में हमें और भी आसानी होगी। इस खबर में फिलहाल इतना ही। बने रहिए Capital TV के साथ।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आप तक हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन पहुंचती रहे। आप अपना सुझाव हमें कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। हमारे साथ जुड़ने के लिए शुक्रिया।